जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों Railway Recruitment बोर्ड के द्वारा बहुत ही बड़ी भर्ती दोस्तों 2019 की आप सबसे बड़ी भर्ती भी इसे मान सकते हो। एक लाख तीस हज़ार टोटल इसमें पोस्ट है दोस्तों। कौन कौन सी पोस्टें हैं इसमें तो मैं बता दूं दोस्तों, इसमें NTPC के साथ में जो मेडिकल डिपार्टमेंट है उसकी भी इसमें वैकेंसीज है, साथ में इंजीनियरिंग लेवल की है और टेंथ और लेवल की और ट्वेल्थ लेवल की जो आपकी गुड्स गार्ड है, टीटी है, स्टेशन मास्टर, इन सभी की दोस्तों वैकेंसीज इसमें आई है। दोस्तों सारी बातें इस वीडियो में करने वाले, ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी आ चुका है दोस्तों। बार बार कई दोस्त, पहले भी मैंने वीडियो लेके आया था दोस्तों इसका, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट जो कमेंट करके बार बार बोल रहे थे कि सर ये जो नोट आपके पास में जो न्यूज़ है ये फेक है, लेकिन दोस्तों ये ऑफिशियली न्यूज़ जारी कर दी गई है। Railway Recruitment बोर्ड चंडीगढ़ के द्वारा ऑफिशियली ये लिंक डाल दिया गया, ऑफिशियली नोटिफिकेशन डाल दिया। आप यहाँ देख सकते हो, मैं सारी बातें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। विथ प्रूफ आपको वो नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा, साथ में इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्या चाहिए, कौन कौन सी पोस्ट की है, क्या एज क्राइटेरिया रखा गया, कब आपका इसमें एग्जाम होगा, सारी बातें दोस्तों इस वीडियो में करने वाले। आप वीडियो के अंत तक दोस्तों जरूर बने रहिएगा ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ जाए। साथ में दोस्तों वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि दोस्तों रेलवे से Railway Recruitment बोर्ड से संबंधित कोई भी नया नोटिफिकेशन आएगा तो सबसे पहले हम अपडेट करवाते हैं आ, हमारे चैनल पर। तो दोस्तों आप लाइक ज़रूर करें वीडियो को और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि जैसे ही मैं कोई नया इसके रिगार्डिंग नया वीडियो लेके आऊँ तो दोस्तों आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वो नोटिस, ऑफिशियली नोटिस जिसमें क्या एज क्राइटेरिया रखा गया और कौन कौन सी पोस्ट की कितनी कितनी वैकेंसीज है, कब से फॉर्म अप्लाई होगा दोस्तों। वैसे जैसे कि आपको पता है दोस्तों अट्ठाईस फरवरी का इसका जो ऑनलाइन है फॉर्म है वो स्टार्ट होने वाला है दोस्तों। तो चलो दोस्तों देखते हैं ऑफिशियली नोटिस इसमें क्या क्या जानकारी अपडेट करवाई गई है। तो दोस्तों अब यहाँ देख सकते हो सबसे पहले indicate notice for for employment notice for various post in railway new. दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे एक नया आपके सामने नोटिस है वो डाउनलोड होके सामने आएगा। जैसे ही ये डाउनलोड हो रहा है मैं बता दूं आपको ये इस प्रकार का नोटिस आपके सामने आने वाला। आप यहाँ देख दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो ये नोटिस आपके सामने डाउनलोड होके आ गया। Government of India ministry of railway, railway recruitment board centralised employment notice C N एक दो हज़ार उन्नीस, दो दो हज़ार उन्नीस, तीन दो हज़ार उन्नीस, railway recruitment board cell R R C centralised employment notice number R R C एक दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों ये सारी बातें करने वाले हैं, आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ जाए। तो दोस्तों देखते हैं आगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं वैकेंसी की। Railway Recruitment बोर्ड आप यहां देख सकते हैं recruitment cell online application भी eligible for candidate for around एक लाख तीस हज़ार वैकेंसी ऑफ पोस्ट। टोटल आपकी वैकेंसी दोस्तों आप यहां देख सकते हो एक लाख और तीस हज़ार आपकी टोटल वैकेंसी है। इसमें कौन कौन सी पोस्ट की आप वो भी यहाँ देख सकते हो दोस्तों, आपकी कौन कौन सी पोस्ट मिलने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, आप यहाँ देखिए सबसे पहले वैकेंसी आपको नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज मतलब NTPC की वैकेंसी है। इसमें पैरामेडिकल स्टाफ है, मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी और लेवल फर्स्ट पोस्ट की भी आपके वैकेंसी है एक लाख की। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी मतलब NTPC में कौन कौन सी वैकेंसी मतलब कौन कौन सी पोस्ट आती है। तो दोस्तों इसमें देख सकते हैं आप junior clerk cum typist, account clerk, साथ में ट्रेंस क्लर्क, कॉमर्शियल क्लर्क और Ticket Collector और ट्रैफिक असिस्टेंट, गुड्स गार्ड है, कॉमर्शियल कम Ticket Collector है, सीनियर क्लर्क है और junior account assistant cum typist है, कॉमर्शियल अप्रेंटिस की वैकेंसी है, स्टेशन मास्टर की वैकेंसी है। दोस्तों ये इसमें वैकेंसी है। उसके बाद में आप यहाँ देख सकते हो पैरामेडिकल स्टाफ की भी वैकेंसी है। इसमें आपको मिलेगा दोस्तों स्टाफ नर्स की वैकेंसी है, हेल्थ मलेरिया इंस्पेक्टर और पैरामिस्ट की है, ईसीजी टेक्निकल है, लेब असिस्टेंट की है, लेब सुपरिटेंडेंट की है और उसके बाद में आपको मिलेगी मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी। तो दोस्तों इसमें आपको मिलेगी स्टेनोग्राफर की, चीफ लॉ असिस्टेंट की, जूनियर ट्रांसलेटर हिंदी की। तो उसके बाद में लेवल फर्स्ट है, ये आपकी एक लाख की वैकेंसी है दोस्तों लेवल फर्स्ट की। तो इसमें आपको track maintenance grade fourth, helper assistant, various technical department, electricity engineering, ये आपके डिपार्टमेंट हो गए। इसमें पॉइंटमैन, इनकी आपको जो पोस्ट है इसमें मिलने वाली है। तो कुल मिला के दोस्तों आपकी वैकेंसी है वो एक लाख तीस हज़ार है, जिसमें से दोस्तों एक केवल एक लाख वैकेंसी केवल आर आर सी एक दो हज़ार उन्नीस लेवल फर्स्ट के मतलब टेंथ लेवल की वैकेंसी। इसमें सारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आप यहाँ देख सकते हो दोस्तों। उससे पहले हम इसका एज क्राइटेरिया देखते हैं। तो एज क्राइटेरिया की बात करें तो दोस्तों आपकी एज एक सात दो हज़ार उन्नीस तक for detail about the prescribe law upper limited. तो आप यहाँ देख सकते हो दोस्तों आपकी एज है वो जो इंक्लूड की जाएगी एक सात दो हज़ार उन्नीस के अनुसार आपकी एज है वो इंक्लूड की जाएगी। इसमें आपको पे अलाउंस मिलने वाला है वो सेवन्थ पे कमीशन के आधार पर मिलने वाला है। साथ में एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख सकते हो दोस्तों, different education qualification prescribe for the various post. इसमें जो अलग अलग पोस्ट है उसकी अलग अलग जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी रखी गई है। साथ में दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो for result for prescribe education qualification should not apply. अगर आपके पास में जिस प्रकार की एजुकेशन क्वालिफिकेशन आरआरबी के द्वारा बताई गई उसके अलावा अगर कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन है या वो क्वालिफिकेशन आपके पास में नहीं है तो आप इसका फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते दोस्तों। कई दोस्त पहले भी कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर इस कौन कौन सी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, दोस्तों मैं फिर बता दूं आपको, इसमें टेंथ लेवल की भी है, टेन प्लस टू लेवल की भी है, ग्रेजुएशन लेवल की भी है और जो बी फार्मेसी या नर्सिंग है उनकी भी वैकेंसी इसमें आई हुई है। तो दोस्तों सभी की वैकेंसी आई, इसमें आपको फॉर ऑल कैंडिडेट, इसमें आप यहाँ देख सकते हो एग्जामिनेशन फीस आपके लगने वाली है for all candidate exception the P conclusion category mentioned. तो दोस्तों इसमें आपको जनरल और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये लगने वाले, उसके बाद में SC, ST, ex serviceman, PWD और फीमेल के लिए दो सौ रुपये आपका चालान होने वाला। अब दोस्तों बात करते हैं इसका फॉर्म कब से अप्लाई होने लगेगा। तो दोस्तों सबसे पहले ओपनिंग होगी NTPC की, opening of online registration of application NTPC RRB की जो इसकी दोस्तों जो आपका ऑनलाइन फॉर्म है वो 28 तारीख से 28 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा 10 बजे से। NTPC का फॉर्म 28 फरवरी से स्टार्ट हो, हो जाएगा। और उसके बाद में आप यहाँ देख सकते हो जो पैरामेडिकल है, जो स्टाफ नर्स है और मलेरिया इंस्पेक्टर, इनकी वैकेंसी है, ये 4 मार्च से आपका फॉर्म इसका स्टार्ट होगा। उसके बाद में opening of online registration of application ministerial isolated category, इनकी आपको 8 मार्च से होगा। और opening the online registration application level first RRC 12 मार्च से इसका स्टार्ट होगा। मतलब दोस्तों आपको इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी मैंने बता दी है, उसके साथ में इसका जो एलिजिबल क्राइटेरिया है वो भी रखा गया। फॉर्म केवल आप ऑनलाइन मोड पे के आधार पर ही भर सकते हो। आपको जिस आरआरबी से भरना है उसकी साइट भी इसमें दी गई है। जिस आरआरबी से आप अगर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो उसकी साइट से आप ये फॉर्म है ये अप्लाई कर सकते हो। सभी की वेबसाइट दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो दी गई है। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों 28 फरवरी से एनटीसी NTPC की जो फॉर्म है वो अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। इसका नया नोटिफिकेशन भी जरूर आएगा। जैसे इसका नया नोटिफिकेशन आएगा तो मैं ज़रूर आपके सामने दोस्तों लेके आने वाला हूँ। तो आप वीडियो के लाइक एंड हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले, ताकि दोस्तों मैं जैसे नया नोटि जो वीडियो लेके आऊँ उसका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।